नमस्कार, मैं अर्चना पटारे मौसम दर्पण में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए जानते हैं भारत के किस राज्य में कैसा रहेगा मौसम। दक्षिण पश्चिम मानसून ने इस साल आधे समय ही देश में प्रवेश किया है, तो समय से पहले वापसी की यात्रा पर मानसून निकल पड़ा है। मानसून की वापसी यात्रा पर जल्द ही प्रस्थान के संकेत है। मानसून ने इस सीजन के सामान्य समय से तीन दिन पहले यानी उनतीस मई को केरल में प्रवेश किया। अरब सागर के माध्यम से तेजी से आगे बढ़ते हुए मानसून के केवल दो दिनों में गोवा की दहलीज पर पहुंचने के लगभग दस दिनों के बाद मानसून ने तालकोकण में प्रवेश किया। फिर 15 जून को मानसून ने लगभग महाराष्ट्र को कवर कर लिया। आगे की प्रगति कुछ हद तक उबड़ खाबड़ थी। हालांकि मानसून ने देश में सामान्य समय से छः दिन पहले ही दस्तक दी। दो जुलाई को मौसम विभाग ने घोषणा की कि मानसून पूरे देश में प्रवेश कर चुका। मौसम विभाग ने गुरुवार को 25 अगस्त से 7 सितंबर तक दो सप्ताह की अवधि के लिए मौसम पूर्वानुमान की घोषणा की। बताया गया है कि सितंबर के पहले सप्ताह में राजस्थान से मानसून की वापसी के लिए अनुकूल माहौल बनाया जा रहा है। इससे पहले एक सितंबर को राजस्थान से मानसून की वापसी की लंबी अवधि की सामान्य तिथि के रूप में तय किया गया था। हालांकि 2020 में मानसून के आगमन और वापसी की लंबी अवधि की सामान्य तिथियों के लिए एक संशोधित समय सारिणी की घोषणा की गई है। तदनुसार मानसून राजस्थान से वापसी यात्रा शुरू करने के लिए 17 सितंबर की तारीख तय की गई थी। मानसून सीजन के दौरान शुक्रवार तक देश भर में 717 मिलीमीटर यानी औसत से आठ फीसदी ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। वहीं महाराष्ट्र में मानसून के गिरने से 948 मिलीमीटर यानी तेईस फीसदी अधिक बारिश हुई है। मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, विदर्भ में कोंकण में औसत से अधिक बारिश हुई। चूँकि अभी सीजन का एक महीना बाकी है, इसलिए किसान इस पर ध्यान दे रहा है कि इस दौरान कितनी बारिश होगी। फिलहाल राज्य में विदर्भ में बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी हुआ है। राज्य के अधिकांश हिस्से बारिश की चपेट में आ गए हैं। कहीं कहीं बूंदाबांदी भी हुई। मौसम विभाग ने पूर्वी विदर्भ के जिलों में छिटपुट स्थानों पर कल सुबह तक भारी बारिश की संभावना जताई है। राज्य के अधिकांश हिस्सों में बारिश की संभावना जताते हुए धुले, जलगांव, नंदुरबार और सोलापुर जिले बारिश की चपेट में आ गए। कोल्हापुर जिले के पन्हाला मंडल के गगनबावड़ा में हल्की बारिश हुई। नासिक जिले में हरसुल, इगतपुरी, ओझरखेड़ा में बारिश हुई। पुणे जिले में भी कहीं कहीं बारिश हुई, जबकि सांगली जिले में कस्बे डिग्रस में हल्की बारिश हुई। सतारा जिले में भी कुछ हिस्सों में बारिश हुई। मराठवाड़ा के औरंगाबाद, हिंगोली, जालना, लातूर, नांदेड़, उस्मानाबाद, परभणी जिले में बारिश हुई है। बीड जिले के अंबेजोगाई में हल्की बारिश हुई। अन्य इलाकों में बारिश नहीं हुई, लेकिन विदर्भ के अधिकांश हिस्सों में बारिश नहीं हुई। अकोला, बुलढाणा, चंद्रपुर, गढ़चिरौली जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। अमरावती जिले के चंदूर बाजार, चंदूर रेलवे, चिखलदा, नंदगांव, मोर्शी और धामनगांव मंडल में बारिश हुई है, जबकि भंडारा जिले के साकोली और तुमसर मंडलों में हल्की बारिश हुई। गोंदिया जिले के देवरी, गोरेगांव और तिरोड़ा मंडल में भी हल्की बारिश हुई है। नागपुर जिले में कई इलाकों में बारिश हुई। वर्धा जिले में कहीं कहीं भारी बारिश हुई। यवतमाल जिले के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश भी हुई है। विदर्भ के अमरावती, वर्धा, चंद्रपुर, गढ़चिरौली, नागपुर, गोंदिया और भंडारा जिलों में कल सुबह तक भारी बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। खबर में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ देखते रहे मौसम दर्पण। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।